आगामी लोकसभा चुनावों की तैयारी में कांग्रेस पार्टी जुट गई है ताकि चुनावों में हिमाचल की चारों सीटों पर कांग्रेस को काबिज किया जा सके। इसी के चलते हमीरपुर में राजीव गांधी हिमाचल पंचायती राज संगठन ने अपने कार्यकर्ताओं को एकजुट होकर कार्य करने का पाठ पढ़ाया। पंचायती राज संगठन हिमाचल में पंचायत स्तर पर लोगों से मिलकर लोगों से सुझाव लेगा ताकि पंचायत से जुड़े मुद्दों को कांग्रेस अपने मैनिफेस्टो में शामिल कर सके। राजीव गांधी हिमाचल पंचायती राज संगठन के संयोजक दीपक राठौर ने हमीरपुर में अपने एक दिवसीय दौरे के बाद पत्रकारों के साथ बातचीत के दौरान कहा कि हिमाचल में अभी भी पंचायती राज संस्थाएँ पूरी तरह मजबूत नहीं है और उनको सुदृढ़ करने व लोगों के सुझाव जानने के लिए कार्यकर्ता घर घर तक जाएँगे।
और जैसा कि आपको मालूम है, आने वाले समय में लोकसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। इसमें राजीव गांधी पंचायती राज संगठन सक्रिय भूमिका निभाएगी और इसमें हम एक कंसेप्ट पर काम कर रहे हैं कि हमें, हमारा ये मानना है कि पंचायती राज संस्थाएँ अभी भी हिमाचल प्रदेश में पूरी तरह से मजबूत नहीं है, जिस तरह की केरल के अंदर में मजबूत है। तो हमारा लक्ष्य है कि हम अपने चारों लोकसभा क्षेत्रों में अपने राजीव गांधी पंचायती राज संगठन के कोऑर्डिनेटर्स को और डिस्ट्रिक्ट वर्किंग कमेटी के लोगों को पंचायतों में भेजेंगे, ताकि वहाँ से वो पंचायती राज संस्थाओं से जुड़े हुए लोगों और आम जनता से मिलकर ऐसे सुझाव निकाल कर लाएँ जिससे हम आने वाले समय में पंचायती राज संस्थाओं को मजबूत कर सकते हैं और हम जो भी अच्छे सुझाव वहाँ से निकल कर आएँगे, हम उसको कांग्रेस के मैनिफेस्टो में शामिल करने के लिए राष्ट्रीय अध्यक्षा को अपना ये डेटा भेजेंगे और हमें उम्मीद है कि जितने भी अच्छे सुझाव उसमें आएँगे, वो आने वाले समय में मैनिफेस्टो के रूप में कांग्रेस पार्टी उसको शामिल करेगी। संविधान का तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन जो जिसकी भूमिका स्वर्गीय प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी ने की थी, संवैधानिक दर्जा तो पंचायतों को मिला, पाँच साल में चुनाव होते रहे और आगे रिजर्वेशन का भी इसमें शेड्यूल कास्ट के लिए, शेड्यूल ट्राइब के लिए, ओबीसी के लिए, महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था भी की गई, जिससे एक नया वर्ग लीडर का खड़ा हुआ है हिंदुस्तान के अंदर में। लेकिन जो उसकी रिकमेंडेशन थी तिहत्तरवें संशोधन की, ग्यारहवीं अनुसूची में जो ट्वेंटी नाइन सब्जेक्ट्स हैं और बारहवीं अनुसूची में जो शहरी निकाय के लिए अठारह सब्जेक्ट हैं, वो केरल को छोड़कर हिंदुस्तान के किसी दूसरे राज्य में एज इट इज़ नहीं आए, इसीलिए ये कमजोर रही है। अगर उसकी रिकमेंडेशन को पूरा मान लिया जाए तो पंचायतें बहुत मजबूत है। जिस तरह से हम देखते हैं विधानसभाएँ हमारी मजबूत है, हमारी लोकसभा मजबूत है, इसी तरह से ग्राम सभा भी हमारी मजबूत हो सकती है अगर हम तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन को एज इट इज़ लागू कर लें तो हमारा जो लोकतंत्र है वो भी मजबूत होगा। मेरा ये मानना है, जब तक आम जनता अपने अधिकारों के लिए खुद नहीं लड़ेगी तब तक अधिकार मिलना मुश्किल होते हैं। तो अगर हमारा जो हिमाचल प्रदेश है आप जानते हैं केरल के बाद मिजोरम को छोड़ दें तो हिमाचल प्रदेश हिंदुस्तान में तीसरे नंबर पर साक्षर है। यहाँ के लोगों को जब तक ये मालूम नहीं होगा कि तिहत्तरवें संशोधन में इतनी अच्छी रिकमेंडेशन हमारी दी गई है तो तब तक वो जागरूक नहीं होंगे तो उनको नहीं नहीं आइडिया लगेगा कि हमने क्या चीज़ इसे लेनी है। राजीव गांधी पंचायती राज संगठन का ये लक्ष्य है कि हम लोगों तक इस जानकारी को पहुंचाएँ और उनको अवेयर करें कि जब इतनी मजबूत ताकतें हमारे को, हमारे संविधान ने दी है तो क्यों हम इम्प्लीमेंट नहीं करवा पा रहे उनको। हिमाचल प्रदेश की अब तो दो हज़ार, तीन हज़ार दो सौ छब्बीस पंचायतें रह गई, पहले तीन हज़ार दो सौ तरतालीस पंचायतें जब ये जब ये थी तो उस समय हमने हिमाचल प्रदेश की लगभग 750 पंचायतों में हमने अपने पदाधिकारियों को भेजा था ताकि उनको एजुकेट किया जा सके लोगों को। और आपको हैरानी होगी, बहुत सारे ऐसे पीआरआईज थे, पंचायती राज संस्थाओं के मेंबर थे, जिनको ये तक मालूम नहीं था कि तिहत्तरवें संशोधन के अंदर में इतनी अच्छी रिकमेंडेशन दी गई है। तो हमारे जाने के बाद लोगों, लोग कम से कम ये अवेयर तो हुए उन पर।
राठौर ने बताया कि संगठन का मुख्य उद्देश्य है पंचायती राज संस्थाओं को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करना ताकि पंचायत स्तर पर लोग मजबूत हो सकें। उन्होंने बताया कि संगठन के कार्यकर्ताओं ने हिमाचल की कई पंचायतों में जाकर जनप्रतिनिधियों व लोगों को तिहत्तरवें संशोधन के बारे में जागरूक किया है। वहीं सरकार पर हमला बोलते हुए राठौर ने कहा कि पंचायतों में बीडीसी और जिला परिषद सदस्यों को सरकार द्वारा खोखला कर दिया गया है, जिससे कि पंचायतों में विकास कार्य नहीं हो पा रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि पंचायतों को आने वाले बजट को भी पंचायत सदस्यों को खर्च करने का अधिकार तक नहीं दिया गया है, जिससे पंचायत के चुने हुए प्रतिनिधियों में रोष है।
नहीं, स्थानीय इकाई को हमने इन्फॉर्मेशन दी थी और किसी कारणवश जो है वो आ, कोई उनके निजी काम थे, क्योंकि हमने बहुत लेट आवर्स में उनको इन्फॉर्म किया था, जल्दी इन्फॉर्म नहीं किया था हमने। ये हमारी अपनी ये व्यवस्था थी। आ, जो आपने बात कही, क्या कहते हैं, पैरेलल संगठन की, कोई पैरेलल संगठन नहीं है। राजीव गांधी पंचायती राज संगठन की जो राष्ट्रीय अध्यक्षा सुश्री मीनाक्षी नटराजन जी हैं, उन्होंने मुझे भी और प्रदेश कांग्रेस कमेटी को भी ईमेल के माध्यम से इन्फॉर्म किया है कि दीपक राठौर यहाँ के प्रदेश संयोजक हैं। इस तरह से कोई चला रहा होगा तो मुझे मालूम नहीं है कौन इस तरह से इसको। देखिए, देखो, टिकट के बारे में हमें ऑथोराइज नहीं किया गया है। अच्छा लगेगा हमें अगर पंचायती राज की बैकग्राउंड के लोगों को लोकसभा चुनाव लड़ने दिया जाए तो हमारे को बहुत इसमें खुशी होगी, लेकिन एज सच हम ऐसी कोई डिमांड अभी नहीं रख रहे हैं संगठन के सामने।